जान ले सच्चाई, टायर का रंग आखिर काला ही क्यों होता है? जानिए क्या है वजह। दुनिया भर में पहिए के आविष्कार को मानव सभ्यता के सबसे बेहतरीन खोजों में से एक माना जाता है। इस खोज ने इंसानी जिंदगी को जो गति दी है वो अनवरत जारी। पहले पत्थर फिर लकड़ी के पहिए ने जब रबड़ से बने टायर का रूप लिया तो ये क्रांतिकारी परिवर्तन जैसा था। टायर का इतिहास तकरीबन 175 साल से भी ज्यादा पुराना है। दुनिया को टायर देने का श्रेय महान आविष्कारक, स्कॉटिश इंजीनियर और उद्यमी रॉबर्ट विलियम थॉमसन को जाता है, जिन्होंने 1846 में दुनिया के सबसे पहले रबड़ से बने टायर का आविष्कार किया। इसके बाद जॉन वायर्ड डनलप ने 1888 में वायवीय हवा से भरे टायर के आविष्कार का दावा किया। हालांकि वो इस बात से अनजान थे कि रॉबर्ट थॉमसन ने पहले ही 1846 में टायर के डिजाइन का पेटेंट करा लिया था। बहरहाल टायर से हम सभी परिचित हैं, लेकिन क्या आपने कभी गौर किया है कि वाहन का रंग चाहे जो भी हो, लेकिन टायर का रंग हमेशा काला ही क्यों होता है? यदि अब तक नहीं सोचा है तो आगे की स्लाइड में जानें पूरी सच्चाई। कि आपको यह जानकर हैरानी होगी कि तकरीबन 125 साल पहले तक टायर का रंग सफ़ेद हुआ करता था, क्योंकि जिस रबड़ जिससे टायर बनता है उसका रंग दूधिया होता था, बिल्कुल मिल्की वाइट। टायर के काले होने का मुख्य कारण उसमें मौजूद कार्बन कंपाउंड होता है। इसके अलावा इसमें कार्बन ब्लैक का भी प्रमुखता से इस्तेमाल होता है। टायर के निर्माण में कई तरह के केमिकल मिलाए जाते हैं। इसके ओरिजिनल मटेरियल का कलर सफ़ेद होता है, लेकिन ये उतना मजबूत नहीं होता है कि इसका इस्तेमाल वाहनों में किया जा सके।
इसीलिए।
टायर के निर्माण में कार्बन ब्लैक मिलाया जाता है और इसी के चलते टायर का रंग काला होता है। यह टायर की गुणवत्ता को बेहतर करता है। यदि रबड़ में कार्बन ब्लैक का इस्तेमाल न किया जाए तो धूप और गर्मी से ये रबर खराब हो जाते हैं। टायर के रबर को खराब होने से बचाने के लिए कार्बन ब्लैक अहम भूमिका निभाता है। जब वाहन चलता है तो टायर तेजी से गर्म होता है। ऐसे में कार्बन ब्लैक गर्मी को कम करने में मदद करता है और टायर पिघलते नहीं। इतना ही नहीं, कार्बन ब्लैक टायरों को ओजोन और अल्ट्रावायलेट विकिरण के हानिकारक प्रभावों से भी बचाता है। टायर किसी भी वाहन का सबसे महत्वपूर्ण कंपोनेंट होता है। यह न केवल वाहन को गति देता है बल्कि पूरे वाहन का भार भी वहन करता है। ऐसे में इसकी मजबूती से कोई समझौता नहीं किया जा सकता है।